हेलो गाइज दिस से रखाश मादर फ्रॉम माय यूट्यूब चैनल मिस्टर वाइड स्कूल हमारा सिस्ट टूटोरियल है सी प्रोगामिंग लेंगज के उपर जिसमें आज हम सीखेंगे कि जब हम एक प्रोग्राम लिखते हैं तो उसकी इंस्ट्रक्शन किस तरह की से एक्ज इया मैंने हाँ पे एकसवाई जेड नेक्स्ट कर लेंगे फिनिश करेंगे सोर्सें पर क्लिक करेंगे और अपने फाइलले हम बात करेंगे कि normal printing में क्या फर्क है हमारी और backslash n से हमारा क्या फर्क पड़ता है तो हम यहां पर दो तिन प्रेंट एफ और लिख लेते हैं मलब दो तिन statements और लिख लेते हैं हम अपनी printf यहां पर हमने लिख दिया hello India इसे terminate करेंगे printf hello यहां पर लिख देते हैं America तो यह देखिए हमने यहां पर 3 printf के statements लिख दिया है तो अब देखिए हम इसे run करेंगे तो हमारे पास क्या फर्क आएगा तो हम इसे build में जाएंगे compile current file कर देंगे फिर हम build पर जाएंगे build and run कर देंगे तो देखिए हमारे यहां पर आ चुक है पहले हमने लिखा था printf hello world hello India hello America तो देखिए एक लाइन में हमारी तीनों की तीनों printf की जितनी भी हमने अंदर उसके data दिया तो वह एकी साथ print हो रहा है hello world hello India hello America तो अगर आप इस तरीके से करेंगे आपने यहां पर termination लगा है लेकिन आपकी यहां पर आपकी जो भी इंस्ट्रक्शन है printf की तीन बार execute हो तो यह अलग अलग लेकिन उनके अंदर की data जो एक लाइन में print हो रहा है तो इस तरीके से अगर आप नॉर्मल printing करेंगे तो आपकी एक लाइन में printing होगी अब देखिया अगर मैं इसमें backslash n लगाऊंगो तो क्या फरक आएगा मैंने यहां पर लगा दिया backslash n यहां पर भी लगा दिया backslash n तो मैं आपको बता देता हूं कि जो backslash n है वह आप जो लगा रहे backslash n अपने जो भी आप प्रिंक करवा रहें तो उसमें आपको double quats के अंधर ही लिखना आधा भैक स्लाशलेश न को ठीक है अगर आप Welcome आपका backslash n के आपको लिखेंगे तो आपका backslash n काम नहीं करेका और backslash tv आपका एसी तरीके से है कि आगर आप उसे double quotes के अंदर लिखेंगे तो वरक करेगा टेबल कोट्स के भाहर लिखेंगे, तो वर्क नहीं करेगा, तो backslashen क्या करेगा, सबसे पहले जो आपका printf का यह है, तो जो हमारी instruction से युब हमारी statement है, वो क्या करता है, जब हम इसे execute करते हैं, तो सबसे पहली वाली statement है, वो सबसे पहले execute होते है फिर दूसरी वाली क्योंकि terminate कर दिया तो यह पहली वाली statement जैसे execute होगी तो दूसरी वाली statement अब execute होगी फिर यह terminate हुआ फिर हमारी तीस स्टेटमेंट execute होगी तो इस तरीके से पहले यह वाली print होगी फिर backslash से वह next line में उसे shift कर देगा फिर hello india print होगा फिर backslash की help से next line में shift कर देगा हमारी next statement को तो फिर हमारा यह वाला hello American next line में print हो जाएगा तो हम इसे build में जाके compile current file करते हैं और फिर इसे build and run कर देते हैं तो यह देखिए मैंने जैसे कि आपको बोला था hello world backslash n की help से हमारा यह जो दूसरा statement है वह हमारी next line में shift हो गया और फिर जो हमारे तीसरे statement था इस दूसरे वाले backslash n की मदद से तीसरे line में shift हो गया तो इस तरीकिसा हमारे backslash n work करता है अब हम backslash t पे आपको backslash t दिखाएंगे कि उसकी working किस तरीकिस होती है backslash t कर देते हैं यहां पर backslash t कर देते हैं और यहां पर भी backslash t कर देते हैं sharing तो backslash t से क्या होगा कि एक का गया देदाने उसमें हमारे next line में shift कर रहता है तो और हमारे पास gap आ जायगाँ तो compile current डाइट से बेया है और जो भी आपका ये है, जो भी आपकी ये statements है, तो आपकी line by line execute होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया, कि जो भी आप instructions लिखेंगे, और जो भी int main के अंदर, ये जो हमारे curly braces है, इसके अंदर जितनी भी आपकी instructions है, तो आपकी line by line wise execute होगी, सबसे पहले statement सबसे पहले execute होगी, और सबसे last वाली statement आपके सबसे last में जाके execute होगी अब मैं आपको यहाँ पर समझागो कि हमारा main हमारे लिए important क्यों है तो ये देखिए तो ये जो हमारा जो difference है हमारा main function का वो ये है और जो दूसरे functions है उनका difference हमारा ये है कि जो हमारा operating system है सबसे पहले call करता हमारे main function को ठीक है तो main function को उसने call किया main function के पास जो भी हमारे functions है अगर वो link है हमारे main functions है तो वो सारे functions work करेंगे और वो सारे functions execute होंगे हमारे जो भी हमने इन curly braces के अंदर लिखे है अगर ये हमारी functions link नहीं हुए हमारे main के साथ तो वो functions work नहीं करेंगे जैसे कि मैं आपको यहाँ पर करके दिखाता हूँ इसे हम comment बना देते हैं देखिए हमारा comment बन गया अब मैं इसे यहाँ से हटा देता हूँ इसे मैं इहाँ से इसके उपर जाके लिख देता हूँ अब देखिए अब जब मैं से compile करूँगा compile current file तो यह देखिए हमारे यहाँ पर यह देखिए error आगे हमारे यहाँ पर यह देखिए हमारे यहाँ पर error आ रहा है build failed one error देखिए यहाँ पर हमारे error आ रहा है कि जो हमारा curly braces है यह देखिया हमारे यहां पर आ रहा है कि expected declaration specifies और before string constant तो हम जो हमारा यह main function है अगर हम इसके बाहर जाके कुछ भी चीज़े लिखेंगे तो वो आपकी execute नहीं होगी क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि जितने भी instructions है और सबसे पहले जो हमारा operating system है वो call करता है main function को तो जब उसने main function को call किया तो उसकी अंदर की instructions को देखेगा उसके पिछली instructions को नहीं देखेगा कि उसके ओपर क्या है और उसके नीचे क्या है तो वो सिर्फ int main के जो भी आपका main function है जो जिस भी main function को आपने बनाया है तो उसके अंदर जितनी भी instructions है वो सिर्फ उनहीं को देखेगा उसके बाहर की instructions को नहीं देखेगा अगर से मैं दुबार से इसे अंदर लाके paste कर दूँ यहाँ पे देखे इस तरीके से इसलिए हमारा main function बहुत ही जरूरी है क्योंकि अगर आप main function नहीं बनाएंगे तो उसके अंदर की instructions execute कैसी होगी और अंदर की instructions execute नहीं होई तो फिर आपके program लिखने का क्या फायदा इसलिए हमारे लिए main function बहुत ही important है और जो भी हमारी instructions होती है line by line execute जो भी हमारी statements है और जो भी instructions है वो line by line execute होती है हमारे int main के अंदर वाली statements जो की कली braces के अंदर होती है so guys हमारी वीडियो यहीपे over होती है अगर आपको इस वीडियो से related कोई भी doubt है तो आप comment section में जाके अपने comments को leave कर सकते है हम आपके पूरी कोशिश करेंगे आपके doubts को solve करने कले अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो hit button like करें और पसंद नहीं आई तो dislike button hit करें और subscribe करना ना भूलिएगा so then bye guys